हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त एडवोकेट पीडी आपके अपने Glorious Sikar यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, आज का अपना वीडियो स्टैटिक जीके की सीरीज के अंदर टॉपिक है नीति आयोग। प्यारे विद्यार्थियों, नीति आयोग से Delhi police, railway, SSC, army, air force, navy, इन समस्त प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं में नीति आयोग से संबंधित एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन आता है। तो आज की क्लास के अंदर हम नीति आयोग से संबंधित समस्त बातों का विश्लेषण करने वाले हैं। प्यारे विद्यार्थियों, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल Glorious Sikar को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज का अपना सेशन शुरू करते हैं। मेन एग्जाम के अंदर जिस प्रकार आपके एक क्वेश्चन आता है उसी प्रकार से एक क्वेश्चन दिया है और आपको उसके बाद इसका कंप्लीट संपूर्ण विश्लेषण आपको मैं करवाने वाला हूं। तो क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी या चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है सुमन के बेरी, ऑप्शन बी है विनय मोहन क्वात्रा, ऑप्शन सी है डॉक्टर वी अनंत नागेश्वर या ऑप्शन डी है परमेश्वर अय्यर। प्यारे विद्यार्थियों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारे टेलीग्राम चैनल Glorious Sikar का भी लिंक दिया गया है, तो आप यहां से डायरेक्टली आप Glorious Sikar के जो टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर आपको daily current affairs, static GK और विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं की जो भर्तियों के बारे में अपडेट्स और नोट्स आपको रेगुलरली मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर जाकर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। तो प्यारे विद्यार्थियों, नीति आयोग के जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में परमेश्वरन अय्यर को नियुक्त किया गया है, हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। इससे पहले आपके अमिताभ कांत थे जिनको जी ट्वेंटी सम्मेलन जो जम्मू कश्मीर में 2023 में आयोजित होने वाला है उसका शेरपा बना दिया गया। अब बात करते हैं नीति आयोग के बारे में प्रमुख तथ्यों की। नीति की बात करते हैं, सबसे पहले फुल फॉर्म की बात करते हैं। तो फुल फॉर्म है national institution for transforming India, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था। ये एयरफोर्स, आर्मी, नेवी की एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन आता है फुल फॉर्म से रिलेटेड। अब बात करते हैं गठन की। तो प्यारे विद्यार्थियों, नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 को किया गया था और इसके मुख्यालय है आपका नई दिल्ली के अंदर। नीति आयोग की फुल फॉर्म हो गई, गठन हो गया और मुख्यालय हो गया नई दिल्ली। आगे बात करते हैं, यह एक गैर संवैधानिक निकाय है, यानी कि इसका संविधान के अंदर कहीं पर भी उल्लेख नहीं है। इसका गठन योजना आयोग के स्थान पर किया गया है, यानी कि जो नीति आयोग को योजना आयोग के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया, यानी नीति आयोग जो कार्य कर रहा है उससे पहले ये योजना आयोग कार्य किया करता था। अब योजना आयोग के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, योजना आयोग की जो स्थापना है 15 मार्च 1950 को की गई थी। इसके जो प्रथम अध्यक्ष हैं वो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और प्रथम उपाध्यक्ष की बात करें तो गुलजारी लाल नंदा, जो कि देश के प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री भी थे। अंतिम अध्यक्ष की बात करेंगे तो हो जाएंगे नरेंद्र मोदी, क्योंकि योजना आयोग 31 दिसंबर 2014 तक कार्य कर रहा था। उप-, अंतिम उपाध्यक्ष की बात करें तो मोंटेक सिंह अहलूवालिया है। प्यारे विद्यार्थियों, आपने अभी तक हमारे YouTube channel glorious Sikar को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। योजना आयोग का कार्य था प-, पंचवर्षीय योजनाओं का संचालन करना। तो प्यारे विद्यार्थियों, जो प-, प्रथम पंचवर्षीय योजना आई है वो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक थी और जो अंतिम पंचवर्षीय योजना है वो है आपकी बारहवीं पंचवर्षीय योजना, जो कि 2012 से 17 तक कार्य करती है, यानी आपकी 12 पंचवर्षीय योजनाएं अभी तक आई हैं। नेक्स्ट बात करते हैं नीति आयोग की। प्यारे विद्यार्थियों, यह थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है सरकार के लिए। इसके संरचना की अगर मैं बात करूं तो एक तो होता है इसके अंदर अध्यक्ष, एक होता है उपाध्यक्ष, एक होता है सीईओ और पूर्णकालीन सदस्यों की संख्या होती है 5 और जो पदेन सदस्य होते हैं उनकी संख्या होती है 4। वर्तमान में अगर मैं अध्यक्ष की बात करूं तो वर्तमान में अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री। जिस प्रकार से योजना आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता था, वैसे ही नीति आयोग का अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री होता है और नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष और योजना आयोग के अंतिम अध्यक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही हैं। उपाध्यक्ष की बात करें वर्तमान की तो वर्तमान उपाध्यक्ष हैं सुमन के बेरी और प्रथम उपाध्यक्ष की बात करें तो प्रथम उपाध्यक्ष थे अरविंद पनगड़िया। और सीईओ की बात करें तो वर्तमान में सीईओ हैं परमेश्वरन अय्यर और प्रथम सीईओ की बात करेंगे तो सिंधु श्री खुल्लर हो जाएंगे। तो परमेश्वरन अय्यर साहब ने अमिताभ कांत का स्थान लिया है। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये है नीति आयोग के बारे में संपूर्ण विश्लेषण। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारे टेलीग्राम चैनल Glorious Sikar का लिंक दिया गया है, तो यहाँ से डायरेक्टली आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। फिर मिलेंगे नए जोश नए उत्साह के साथ, नई स्टैटिक जीके की क्लास के साथ। Thank you.